नमस्ते भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? और एक बार आपका फिर से स्वागत है maths concept king YouTube channel पर। 2023 के लगभग सारे ही एग्जाम निपट लिए हैं, एसएससी के तो खासकर सारी हो चुके हैं, प्रीबी और मेंस भी लगभग होने ही वाला है। तो अब हम ये जो पढ़ाई कर रहे हैं, ये पढ़ाई कर रहे हैं 2024 के एग्जाम्स को टारगेट करके। मैं एक चीज क्लियर करना चाहता हूं कि मैं यूट्यूब पर बहुत ज्यादा फ्री कंटेंट अपलोड करता हूं, जिससे बच्चे डायरेक्टली बेनिफिट उठाते हैं और वो पढ़ के जो है अप्रिशिएट भी करते हैं और वो कहते भी हैं कि सर हमने केवल आपकी ये वीडियो देखी और एग्जाम में क्वेश्चन फंसा और हमने बिल्कुल सेकंड्स में ठीक कर दिया। तो जो 2024 वाले बच्चे हैं, मैं उनसे भी ये प्रॉमिस करता हूं कि अगर आप थोड़े से भी मानसिक हेल्दी हैं और आपको गणित में डर नहीं लगता, आपका गणित में इंटरेस्ट है, तो आप केवल यूट्यूब वीडियो से भी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन आपकी गणित में बहुत हालत खराब है और आप बहुत डरते हैं इस सब्जेक्ट से, तो आप कैरिविल एप्लीकेशन पर जो है मेरे साथ जो है जुड़ के पढ़िए और आपके अंदर का जो गणित का डर है वो बिल्कुल पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। इस चैनल पर मैं डेली कंसेप्चुअल वीडियो अपलोड करता ही हूं। उससे पहले मैं एक जानकारी आपको दूंगा कि आप हमारा Telegram channel maths by Gagan Pratap जो है सभी बच्चे ज्वाइन कर लीजिए। इस पे हर वीडियो की नोटिफिकेशन, आपको फ्री प्रीवियस ईयर की पीडीएफ, जो कंफ्यूजिंग टॉपिक या बड़े चैप्टर्स हैं उसकी पीडीएफ मैं अपलोड करता रहता हूं। जैसे कि प्रोबेबिलिटी, सबसे ज्यादा डर बच्चों को लगता है, हमने पूरा प्रोबेबिलिटी हर बच्चे के लिए फ्री पढ़ाया, जिससे कि कम से कम बच्चे के मन में जो है ऐसे कठिन चैप्टर के लिए डर ना बैठे बिल्कुल भी। इसकी फ्री पीडीएफ, इसकी वीडियोस जो है उसका लिंक भी Telegram Channel पे पड़ा हुआ है। मैंने हर एक क्वेश्चन, हर एक कंसेप्ट को बड़ी बारीकी से एक्सप्लेन किया है, पूरी प्रोबेबिलिटी और पूरी सांख्यिकी। और मैं 2024 में जो है मैं यूट्यूब पर पूरी तरीके से एक्टिव हूं। हर बच्चे को, कमजोर से कमजोर और टैलेंटेड से टैलेंटेड, मेहनती से मेहनती बच्चे को ध्यान रख के जो है मैं यूट्यूब पर भी पढ़ाऊंगा। बस आप मेरे साथ जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए। मेरा काम है ईमानदारी से पढ़ाना और मैं लगातार पढ़ा रहा हूं, और आपका केवल एक ही काम करना है, ईमानदारी से जो भी हम पढ़ाएं उसको चुपचाप पढ़ना, रिवीजन करना और एग्जाम में जाके बेहतर परफॉर्म करना। ठीक है भाई, चलिए तो फिर से देखिए, एक दिमाग में मेरा आइडिया है कि जितने भी गणित में चैप्टर हैं, अर्थमेटिक में, एडवांस में छोटी छोटी चीजें होती हैं, हर एक चैप्टर के टॉप टेन क्वेश्चन छांट छांट के आपको कराए जाएं। ठीक है ना, क्योंकि कंसेप्ट आप जानते हो, पढ़ते रहते हो, लेकिन उसके बावजूद भी सवालों की जो पूर्ति है वो नहीं हो पाती। जैसे कि डिसऑनेस्ट शॉपकीपर हो गया, डिस्काउंट हो गया, time speed distance, average speed, तो ऐसे छोटे छोटे जो चैप्टर्स हैं उनके टॉप टेन क्वेश्चन निकाल के आपको करवाए जाएं। ठीक है भाई, हाँ, हमारी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस तो मैं बेस्ट करवाता ही हूं जब भी कोई पेपर की आंसर की आती है, ठीक है ना।
कोई कंसेप्ट जिसमें भी आपका डाउट होता है वो भी मैं इस चैनल पे अपलोड करता हूं, ठीक है ना। तो इसी सीरीज में हमारा पहला सेशन है circle यानी कि वृत्त। आप जानते हैं एडवांस का सबसे ज्यादा पूछे आने वाले छोटे टॉपिक में से है, उसके Top 10 सवाल मैं आपको इस वीडियो में सॉल्व करवाऊंगा और ये हर बच्चे के लिए मस्ट do हैं। जो बच्चे डिफेंस, सीडीएस, एनडीए की, एफकेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी, और जो CGL, CHSL और सीपीओ की तैयारी कर रहे हैं सभी के लिए जो है वीडियो बहुत फायदेमंद है, एंड तक जरूर देखिएगा। आप इनमें से 7-8 सवाल कर पा रहे हैं 10 में से, तो आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, ये समझिए मेरे दोस्तों, ठीक है। कोई बालक एक भी नहीं कर पा रहा तो उसकी स्थिति बहुत दयनीय है। मुझ पर उस पर मेरी जो है क्या बोलेंगे भाई उसे, हैं? हाँ, मेरी सहानुभूति उसके साथ है, भगवान उसको शक्ति दे गणित से उभरने की, मेरे साथ टिका रहे तो हो जाएगा थोड़ा कल्याण जी। सवाल नंबर 1 आपके सामने देखिए, सवाल लगभग सारे प्रीवियसर हैं। CHSL का क्वेश्चन आपके सामने फेंक के मारते हैं और आप मुझे जवाब दीजिएगा इसका क्या उत्तर है 2017 का। हालांकि ऐसे सवाल बाद में भी आते रहे हैं बहुत सारे, इसी कंसेप्ट पे करो। circle के केंद्र ओ से 6.5 सेंटीमीटर की दूरी पर एक पॉइंट P है और PR एक छेदक रेखा है जी। सबसे पहले बच्चों में गोरा circle बनाएंगे, गोरा वाला बनाइएगा। ये मेरे दोस्तों जैसे एक circle है और ये हो गया स्टूडेंट circle का बढ़िया वाला सेंटर बनाएंगे ब्रांडेड ओ। अब circle के सेंटर ओ से 6.5 सेंटीमीटर की दूरी पर एक बिंदु P है। अब सेंटर ओ से कितना है, 6.5 सेंटीमीटर की दूरी पर है एक पॉइंट P। ये जो दूरी है मेरे दोस्तों 6.5 सेंटीमीटर की है। ये बात एकदम आपको क्लियर होनी चाहिए, आप बोलोगे हाँ सर ऐसा कहा गया है। अब PR एक छेदक रेखा है जो वृत्त को क्रम से Q और R पर काटती है। अब आप ऐसे कोई भी लाइन खींच लो, सपोज मैंने ये खींच ली कि भाई ये एक छेदक रेखा है मेरे दोस्तों जो circle को कहां पॉइंट Q और R पर टच करती। सेकंड लाइन का क्या मतलब है, एक ऐसी लाइन जो circle को दो बिंदुओं पर टच करती हुई जाए, ठीक है। बोला है PQ 4.5 और QR 3.5 है। PQ की लंबाई 4.5 सेंटीमीटर है और QR की जो लंबाई है 3.5 सेंटीमीटर है, 3.5 सेंटीमीटर। तो आपसे पूछा है वृत्त की त्रिज्या बताओ, circle की रेडियस, और कुछ नहीं दिया है। इस सवाल को करने के तरीके बहुत सारे हैं, पर मैं आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा मेरे प्यारे भैया। आप कहोगे सर आप तो बेस्ट ही बताते हो, बस बता दो, बर्दाश्त नहीं हो रहा, हुआ नहीं सवाल। देखिए आप इस लाइन को आगे बढ़ा के सीकेंट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं पॉइंट पी से circle के एक टेंजेंट लाइन खींचता हूं जो circle को पॉइंट टी पर यहां पे टच करती है सपोज, तो हम जानते हैं कि circle के बाहर पॉइंट पी से स्पर्श रेखा है, पीटी टेंजेंट है, तो पीटी का स्क्वायर क्या होगा मेरे प्यारे दोस्त? तो आप कहोगे सर पीटी का स्क्वायर, ये सीकेंट लाइन है, सीकेंट लाइन पहले छोटी छलांग पीक्यू फिर पूरी छलांग पीआर बराबर पीक्यू गुणा पीआर।
अगर किसी भी वृत्त के बाहर एक बिंदु से एक स्पर्श रेखा है और एक छेदक रेखा खींची जाती है जो वृत्त को दो बिंदु पर काट रही है, तो पीटी का स्क्वायर जो होगा, पहले छोटी छलांग पीक्यू फिर बड़ी छलांग पीआर। आप बोलोगे हाँ जी सर। अब पीक्यू कितना है मेरे दोस्तों, साढ़े चार है। पीआर कितना है, पी से आर तक की दूरी हो जाएगी जी साढ़े चार प्लस साढ़े तीन आठ, और साढ़े चार गुणा आठ कितना आएगा, छत्तीस। तो पीटी का स्क्वायर छत्तीस आ गया, तो पीटी की जो लंबाई है वो कितनी आएगी, छह सेंटीमीटर। आप बोलोगे सर आपने वाई पीटी पीटी क्यों निकाला आपने, आपसे तो सर circle की रेडियस पूछा है, क्या आपको नहीं लगता कि अब circle की रेडियस आ चुकी है ऑलरेडी? बताओ, क्या आपने दिमाग में निकाल नहीं लिया circle की रेडियस ढाई आ गई? आप बोलोगे सर बिल्कुल नहीं पता चला कैसे किया सर बताओ हमें। अगर मैं सेंटर से इसको मिलाऊंगा तो ये तो रेडियस है, टेंजेंट रेडियस के बीच में हमेशा 90 डिग्री का कोण बनता है। मैं साथ साथ कंसेप्ट भी बता रहा हूं, ठीक है ना। टेंजेंट रेडियस के बीच में हमेशा 90 डिग्री का कोण बनता है। अब ये पूरी जो लेंथ आपको कितनी दी थी, साढ़े छह सेंटीमीटर दी थी, साढ़े छह। ये नब्बे के सामने साढ़े छह छह, तो ये यही तो रेडियस है। कितनी आ गई बच्चों, साढ़े छह का है, तेरह का आधा, ये क्या अच्छा है, बारह का आधा, पांच बारह तेरह, ट्रिपलेट नहीं दिखाई दे रहा आपको, Pythagorean triplet right angle triangle बनता है। तेरह का आधा साढ़े छह, बारह का आधा छह, तो रेडियस भी पांच का आधा ढाई नहीं आ गया? आप बोलोगे सर बिल्कुल आ गया, ढाई सेंटीमीटर ही ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर था। बहुत अच्छा सवाल है ये, मुझे लगता है हर बालक को ये बात अच्छी तरीके से समझ में आई है। तो मैंने कंसेप्ट भी आपको समझाया साथ साथ और सवाल भी ये करेंगे जी। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, बताएं। सवाल सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल के पेपर में आया है 2022 में, बड़ा प्यारा सवाल है। एबी और सीडी एक वृत्त की दो परस्पर लंब जीवाएं हैं, ठीक है ना, परपेंडिकुलर कॉर्ड हैं, ऐसी जीवाएं हैं जिनके बीच में 90 डिग्री का कोण है। ओ पर ये जीवा एक दूसरे को काटती हैं, पॉइंट ओ पर दोनों जीवाएं एक दूसरे को काटती हैं, ठीक है, पॉइंट ओ पर। एओ चार है, ओ बी तीन है, ओ डी दो है, ठीक है। तो आपसे पूछा circle का एरिया, क्षेत्रफल आपसे पूछा। एरिया अगर आपको निकालना है तो बच्चों आपको तो circle की रेडियस पता करनी पड़ेगी फिर। तो जिंदगी का मकसद है circle की रेडियस पता करना। क्या है जिंदगी का मकसद? circle की रेडियस। तो जैसे मेरे प्यारे भाई ए ओ चार है, ओ बी तीन, ये मैं मान लेता हूं ए बी, ठीक है भाई, सी डी, ये दो जीवाएं जो एक दूसरे को कहां काटती है मेरे दोस्तों, ओ पर काट रही है मेरे प्यारे भाई, ओ पर। ये पॉइंट ओ पर काट रही है, ये नब्बे डिग्री का एंगल है, ये नब्बे डिग्री का मेरे दोस्तों, ठीक है ना। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। सवाल में बोला है ए ओ चार है, ओबी तीन है, ओडी दो है, और कुछ नहीं दिया, बस और कुछ नहीं दिया। ओडी जो है वो आपका दो सेंटीमीटर है। circle की रेडियस आपको निकालने, तो बच्चों मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ओसी कितना होगा, ओ से सी तक की दूरी क्या होगी ओसी। आपको पता है कि जब भी दो circle की जीवाएं, ये जीवाएं परपेंडिकुलर हैं, ठीक है ना, नब्बे डिग्री का एंगल है, परपेंडिकुलर ना भी होती तो भी बात होती। अगर दो जीवाएं एक दूसरे को पॉइंट ओ पर काटती हैं तो एओ गुणा ओबी बराबर ओसी गुणा ओडी है कि नहीं भाई? एओ चार है, एओ गुणा ओबी बराबर ओसी गुणा ओडी ए हो जाएगा कि नहीं? ओडी कितना है दो, यानी कि ओसी की जो वैल्यू आएगी बारह बटे दो, ये लेंथ यहां पर छह सेंटीमीटर आगे दिया नहीं, निकालना पड़ा आपको। भाई इन दोनों का प्रोडक्ट चार तिया बारह, तो इनका भी दो छिक्का बारह होगा, यानी कि ओसी छह आ गया। क्लियर? अब यहां से जानना है बच्चों आपको कंसेप्ट। कंसेप्ट ये कहता है कि अगर किसी circle की दो जीवाएं एक दूसरे को काटती हैं मेरे प्यारे भाई, परपेंडिकुलर हैं, दोनों जीवाएं एक दूसरे के लंबवत हैं, तो रेडियस जो होगी स्मॉल are बराबर वो क्या होगा भाई? चारों लेंथ सेगमेंट दिखाई दे रहे हैं आपको, O A O B O C O D है ना, तो under root O A square plus O B square plus O C square plus O D square बटे दो, ये circle की रेडियस आ जाएगी त्रिज्या। This is the concept. ठीक है भाई, आप बोलोगे तो मैं कंसेप्ट साथ साथ लिख रहा हूं कि भाई यहां ये कंसेप्ट इस्तेमाल हुआ, यहां ये वाला, तो केवल आपको वैल्यू रखनी है मेरे दोस्त। वैल्यू अगर आपको पता है, वो जो दी हुई है सवाल में, तो आ जाएगा। तो भाई ओ ए आपका चार का स्क्वायर सोलह और ये तीन का स्क्वायर नौ, ओ सी दो है, दो का स्क्वायर चार, और ओ डी आपका छह, छह का स्क्वायर छत्तीस, तो छत्तीस चार चालीस और ये पच्चीस, यानी कि root sixty five by two. अगर circle की रेडियस पूछता तो मेरे प्यारे बच्चों ये इसका आंसर आ जाता रूट सिक्सटी फाइव बटे दो। लेकिन आपसे पूछा है circle का एरिया, तो circle का एरिया तो वो पाई आर स्क्वायर होता है, पाई का मतलब बाईस बटे सात, radius root sixty five by two है तो इसका स्क्वायर करेंगे, रूट सिक्सटी फाइव का स्क्वायर सिक्सटी फाइव और नीचे दो का स्क्वायर मेरे दोस्तों चार। अब देखिए दो से बाईस ये ग्यारह बार कट जाएगा, चार दो बार। हालांकि मैं इतना कह सकता हूं कि अब नीचे सात दूनी चौदह, नीचे चौदह आएगा, पांच नहीं आएगा, नौ नहीं आएगा, सात नहीं आएगा, नीचे चौदह बचेगा, वो एक ही ऑप्शन में आंसर हो जाएगा ए। मैं आगे सवाल को सॉल्व करूंगा नहीं क्योंकि आगे तो कुछ कटेगा नहीं ना, यही कट लिया, अब नीचे तो चौदह बचना ही है, ऊपर क्या रहेगा, ऊपर होगा पैंसठ गुणा ग्यारह, यानी कि छह सौ पचास में हम पैंसठ जोड़ लेंगे तो सात सौ पंद्रह।
सात सौ पंद्रह बटे चौदह ही दे रखा है मेरे दोस्तों, अबे इक्यावन सही एक बटा चौदह, ए ऑप्शन। बताइए बच्चों, पूरी कैलकुलेशन की हालांकि हमें कोई जरूरत है नहीं। बताइए मजा आया जी? आप बोलो कि हाँ सर कंसेप्ट का रिवीजन भी हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सवाल नंबर, अच्छा आपके सामने तीन आएगा, पहले ये बताएं बच्चों, करो। बहुत बढ़िया सवाल बनाए, बहुत अच्छे मैंने जो है मेहनत करके रिसर्च करके, ठीक है ना। क्लास खत्म हो जाने के बाद भी मैं रात को दो तीन घंटे अपने रूम में बैठ के लैपटॉप पे काम करता हूं और बढ़िया कंटेंट आपके लिए कंपाइल करता हूं, ठीक भाई। ऐसे नहीं कि ये चीजें कोई जादू से पैदा हो जाती हैं, इनके पीछे बहुत बड़ी मेहनत और रिसर्च होती है भाई। बनाओ, ए और बी सेंटर ओ वाले वृत्त पर स्थित दो बिंदु हैं ए और बी। वृत्त के बाहर पॉइंट पी से पी ए एम और पी बी एन क्रम से ए और बी पर वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं। तो दो टेंजेंट खींची हैं पॉइंट पी से पी ए एम और पी बी एन, तो एक टेंजेंट तो भैया जैसे ये हो गई और दूसरी टेंजेंट आपकी ये हो गई, ठीक है ना। तो ये circle के बाहर ये हो गया पॉइंट पी, पॉइंट पी से दो टेंजेंट है पी ए एम और पी बी एन, ये यहाँ पे ए पे टच कर रही है, एक हो गया पी ए एम और दूसरा इसको यहाँ पे टच कर रहे हैं ना बी पे, पी बी एन। circle के बाहर से दो टेंजेंट है पी ए एम और पी बी एन, ठीक है, ठीक है। circle का सेंटर ओ है, ये भी बोला है साफ साफ कि वृत्त का केंद्र ओ है, ए और बी दो, ये ए और बी दो पॉइंट हैं, ए और बी circle पर स्थित बिंदु हैं। अच्छा, दीर्घ चाप ए बी पर पॉइंट क्यों इस प्रकार है? अब देखो ये, ये जो ए बी ये हो गया लघु चाप, छोटा चाप है ना, माइनर आर्क, ये हो गया बड़ा वाला आर्क, मेजर आर्क। इस मेजर आर्क पर कोई पॉइंट क्यों है, कोई पॉइंट क्यों है? और आपका क्यू ए एम अट्ठावन डिग्री, ये वाला एंगल आपको अट्ठावन डिग्री दिया है, और ये क्यू बी एन आपका पचास डिग्री, ये क्यू बी एन आपको पचास डिग्री दिया है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। ठीक से बना देते हैं, ये हो गया जी और ये हो गया। तो आपसे पूछा है angle A P B, angle A P B बताओ जी इसकी वैल्यू क्या होगी मेरे दोस्तों, बताओ भाई। ये एंगल आपका अट्ठावन डिग्री है, अट्ठावन डिग्री, ये एंगल आपका पचास डिग्री है, पचास डिग्री, और आपसे पूछा है कि ये वाला एंगल बताओ, ये वाला एंगल कितना होगा जी।
बनाए। अब इस सवाल में दो कंसेप्ट हैं, दो कंसेप्ट। पहला कंसेप्ट तो ये है कि अगर ये एंगल अल्फा या बीटा या अट्ठावन पचास है तो ये वाला एंगल आप मुझे निकाल के बताओ। पहले ये तो ये वाला एंगल आएगा ना, अगर ये ना पूछ के ये पूछा होता ना आप एंगल ए क्यू बी बताओ, एंगल ए क्यू बी, हालांकि आप इसको निकाल सकते हो तो डायरेक्ट आप कहते कि 180 डिग्री में से घटा दो सर इन दोनों को, 180 डिग्री में से इन दोनों का सम माइनस कर दो, अट्ठावन प्लस पचास, अंठावन प्लस पचास वैसे 108 होता है और 180 में से 108 डिग्री घटाएंगे तो 72 डिग्री। अगर आपसे ये एंगल पूछा होता तो आप डायरेक्ट इसकी वैल्यू बता देते 72 डिग्री। कंसेप्ट नंबर वन कि अगर ये अल्फा है ये बीटा है तो ये 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा होगा। ये जो एंगल है कितना होगा, ये ये 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा, यानी कि 180 में से 50 प्लस अट्ठावन माइनस करेंगे 72 डिग्री। आप कहोगे सर कैसे, देखो कैसे भी आप कर सकते हो दोस्त, अगर आप इसको यहां से मिला लो, ए से बी को मिला लो, हालांकि जरूरत नहीं है। तो आपने पढ़ा है ना अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम की भाई ये circle है, ये circle की टेंजेंट है स्पर्श रेखा, ठीक है भाई, और यहाँ पे जीवा हो गई। अगर टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में एंगल थीटा है तो अल्टरनेट सेगमेंट में बना ये एंगल भी थीटा होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर पढ़ा तो है ये एकांतर कोण पर में। अब ये circle की स्पर्श रेखा, ये जीवा है कॉर्ड, ये अट्ठावन डिग्री है तो ये एंगल भी अट्ठावन डिग्री का आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। अब ये circle की स्पर्श रेखा है पीबी और ये कॉर्ड है, टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में 50 डिग्री है तो इस जीवा द्वारा अल्टरनेट सेगमेंट में बना ये 50 होगा कि नहीं? ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है, 50 अट्ठावन 108 है, कितना बचा 72। आ गया कि नहीं आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर आ गया, बट जरूरत नहीं है, जो मैंने आपको सिखाया वो आपको डायरेक्ट ध्यान रखना है, दिस इज द शॉर्टकट. लेकिन अब एग्जामिनर और चालाक है भैया, इससे एक लेवल आगे ये पूछा है भाइयों अगर ये एंगल थीटा है ना तो एंगल हमेशा एक्यूट होगा, ये होता है 90 माइनस थीटा बटे दो, 90 डिग्री माइनस थीटा बटे दो, ध्यान रखिएगा कंसेप्ट। अगर ये थीटा है तो 90 डिग्री माइनस थीटा बटे दो, यू शुड रिमेंबर दिस. तो थीटा क्या आएगा, 90 माइनस बहत्तर अठारह, नब्बे माइनस बहत्तर अठारह, अठारह का दुगना यानी कि 36 डिग्री का कोण होगा, 36 डिग्री का। और यही सवाल का आंसर बनेगा जी सी ऑप्शन एकदम सही है, ऑप्शन नंबर सी। तो दो कंसेप्ट मैंने आपको इस सवाल में सिखाए, दिस थीटा तो मेजर आर्क में जो बनेगा 90 माइनस थीटा बटे दो। आगे चलते हैं, अगला सवाल ये बनाएंगे जी, सवाल नंबर है आपके सामने चौथा, करें।
Top 10 must do question है circle के, है भाई। अगर किसी बच्चे ने सवाल छोड़े हैं तो उसने पाप किया है, पढ़ाई के नाम पर पाप करा फिर उसने। केंद्र ओ वाले एक वृत्त का व्यास ए बी है, एक circle है भाई, इसका केंद्र ओ है और व्यास ए बी है, ठीक है। वृत्त के पॉइंट सी पर स्पर्श रेखा और ए बी आगे बढ़ाए जाने पर पॉइंट पी पर मिलती हैं। एंगल एपीसी 38 डिग्री है तो एंगल पीसीबी का माप क्या है? ओके जी, ये सवाल है मेरे दोस्तों, ठीक है। केंद्र वाले एक वृत्त का व्यास है ए बी, वृत्त के पॉइंट सी पर स्पर्श रेखा, तो भाई ये हमने एक टेंजेंट खींच ली circle की, जो कि पॉइंट सी पर टेंजेंट है। खींच जा भाई खींचा, ठीक है भाइयों। तो हमने circle की टेंजेंट खींची है जो circle की पॉइंट सी पर टेंजेंट है। circle का व्यास ए बी, वृत्त के पॉइंट सी पर स्पर्श रेखा और ए बी आगे बढ़ाए जाने पर पी पर मिलती है। तो मेरे दोस्तों ये circle का डायमीटर हो गया ना, डायमीटर, ये डायमीटर हो गया इस तरीके से, है भाई, ये डायमीटर ए बी हो गया, व्यास ए बी, व्यास ए बी को आगे बढ़ाया है और पॉइंट सी पर टेंजेंट एक दूसरे को कहां पर मिलती है, पॉइंट पी पर मिलती है। तो पहले मैंने टेंजेंट खींच ली, डायमीटर तो कैसे भी खींचा जा सकता है। ये हो गया circle का सेंटर ओ, ठीक है जी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो पॉइंट सी पर स्पर्श रेखा और व्यास ए बी को आगे बढ़ाने पर एक कहां पर मिलती है टेंजेंट, पॉइंट पी पर मिलती है। बोला एंगल एपीसी 38 डिग्री का, ये वाला जो एंगल है, ये एंगल एपीसी ये 38 डिग्री का है, 38 डिग्री। तो आपसे पूछा है पीसीबी, इसको यहां से मिलाइएगा, यहां से मिलाइएगा बच्चों, आपसे ये एंगल पूछा, ये वाला एंगल पीसीबी, ये एंगल कितने डिग्री का है, जवाब दो। बहुत अच्छा सवाल है पीसीबी। हालांकि इस सवाल को करने के तरीके बहुत सारे हैं, देर आर सो मैनी तरीका। सोचो सोचो सोचो, बनाएं, सोचिए सोचिए सोचिए। देखो मेरे प्यारे भाई ध्यान से सुनेगा, अगर देखो ये टेंजेंट है, ये लाइन, ये सेंटर है, टेंजेंट और इसको आप मिला दोगे तो 90 डिग्री का एंगल बनेगा ये। अभी ये स्पर्श रेखा और रेडियस के बीच में कोण कितने डिग्री का, 90 डिग्री का होगा। आप बोलोगे हाँ सर ये 90 डिग्री का। अब ये 90 है, ये 38 डिग्री है, तो ये कितना बचा मेरे दोस्तों? अगर ये 90 है, राइट एंगल बन गए, 38 है, तो तीनों एंगल का सम 180, 90 है, 38, तो ये कितना बचा 52।
अभी 90 में से 38 घटाएंगे 52 डिग्री का बच्चा। अगर ये 52 डिग्री है, 52 डिग्री, तो आपको नहीं लगता ये आधा हो गया, 52 का आधा हो जाएगा 26 डिग्री। बी ऑप्शन आप बोलोगे सर कैसे? सर ये तो बात पल्ले पड़ी कि सर ये अगर 90 डिग्री का बन रहा है, 90 का, तो 38 है तो 52 हो जाएगा, बट ये 52 का आधा कैसे हुआ? देखो भाई साहब, अगर ये 52 है, सेंटर पे अगर 52 है तो सरकमफ्रेंस पे कितना होगा? सरकमफ्रेंस पे आधा होगा, आधा। circle के किसी आर्क द्वारा सरकमफ्रेंस पे बना एंगल सेंटर पे बना एंगल का आधा होता है। इस, आप इस आर्क को देखो, इस आर्क को, इस आर्क को आप देखो, इस आर्क बीसी द्वारा सेंटर पे 52 है तो सरकमफ्रेंस पे सी ए बी 26 होगा कि नहीं? 26 डिग्री आप बोलोगे सर। अब ये 26 है तो ये भी तो 26 डिग्री बचा। अब ये circle है, ये इसकी टेंजेंट है और ये है कॉर्ड, कॉर्ड। अब अगर ये वाला एंगल थीटा है तो इसी कॉर्ड द्वारा अल्टरनेट सेगमेंट में कहीं भी बनाओ थीटा ही तो बनेगा। इस कॉर्ड सीबी द्वारा ये वाला एंगल 26 डिग्री बन रहा है, ये टेंजेंट ये कॉर्ड है तो टेंजेंट कॉर्ड के बीच में ये वाला जो एंगल है ये भी तो 26 डिग्री के बचा बाई अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। ये 26, ये 26, ये थीटा, ये थीटा, अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ठीक है, तो अच्छा सवाल है मेरे दोस्तों, जबरदस्त सॉल्यूशन इस सवाल का बनाएंगे जी। सवाल नंबर है आपके सामने 5, करो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और फेमस सवाल circle का, मस्ट do question. ऐसा नहीं कि आप केवल लेक्चर देखो और बस फिर बैठ जाओ, सवालों को पॉज करके मेरे साथ साथ सॉल्व करने की कोशिश करो। 9.25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त C1 की जीवा PQ उस दूसरे वृत्त C2 को स्पर्श करती है जो C1 से संकेंद्रित है और C2 की त्रिज्या है 3। PQ की लंबाई ज्ञात करें। देखो भाई, दो circle हैं C1 C2, दोनों का सेंटर एक ही है। C1 की रेडियस ज्यादा है, C2 की रेडियस कम है, ये भी पता लग गया मुझे। ठीक है भाई, तो दो circle हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बढ़िया circle हैं दोनों, दोनों का सेंटर एक ही है। अभी बड़े circle का नाम जो है ये C1 दिया है और छोटे circle का जो नाम है वो C2 दिया है। ठीक है भाई, 9.25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त C1 की त्रिज्या जीवा PQ उस दूसरे वृत्त C2 को स्पर्श करती है जो C1 से संकेंद्रित है। ठीक है भाई, a chord PQ of circle C1 of radius 9.25 centimeter touches another circle C2 that is concentric to C1। ये C1 है एक बड़ा circle, C2 है छोटा circle, दोनों circle का सेंटर एक ही जगह है, दोनों circle का सेंटर है। अब बड़े circle के कॉर्ड है मेरे दोस्त इस प्रकार से PQ, ये बड़े circle की कॉर्ड है मेरे प्यारे भी इस प्रकार से यहां पर पी क्यू ये बड़े circle की कॉर्ड है, लेकिन ये छोटे circle को बच्चों टच कर रही है। देखो टच कर रही है कि नहीं यहां पर, ये छोटे circle को यहां पर टच कर रही है कि नहीं? आप बोलो सर खूब टची टची चल रही है। आपसे ही पूछा है पी क्यू की लंबाई क्या होगी। यहां पे सी टू यानी कि छोटे circle की जो रेडियस है वो तीन सेंटीमीटर है, तो तीन आ गया। अभी टच कर रही है टेंजेंट और रेडियस के बीच में नब्बे डिग्री का एंगल होगा। आपको ये बात समझनी चाहिए मेरे दोस्तों कि भाई जैसा पिक्चर इस ब्लू लाइन के ऊपर है वैसा ही नीचे कोई भेदभाव तो दिख नहीं रहा, मुझे तो कोई भेदभाव दिख नहीं रहा। यानी कि जो लेंथ ऊपर है वही नीचे, अगर मैं कह दूं कि ये पॉइंट आर है तो जो ऊपर पी आर है वही नीचे आर क्यों है? समझ में बात? सिमेट्रिसिटी से कोई गणित नहीं है, रीजनिंग है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। जैसा ऊपर वैसा नीचे, कोई भेदभाव नहीं, दोनों circle का सेंटर एक ही जगह है। छोटे की रेडियस तीन है, आपसे पीक्यू की लंबाई पूछी है, नब्बे डिग्री आपको मिल गया। तो बच्चों यहां लगती है पाइथागोरस थ्योरम। हमको पता है कि बड़े वाले circle सी वन की रेडियस 9.25 है, सेंटर दोनों को एक ही जगह, सेंटर से परिधि तक की दूरी तो रेडियस होती है, तो ये बड़े circle की रेडियस नहीं होगी, सेंटर से सरकमफरेंस पर पॉइंट पी है 9.25। बताओ आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब मुझे ये निकालना है पी आर कितना होगा पाइथागोरस से, बताओ। सवाल के ऑप्शन में रूट वगैरह तो है नहीं, यानी कि ट्रिपलेट लग रहा होगा, कौन सा ट्रिपलेट लग रहा है यही पहचानना है आपको। ये 9.25 है, 9.25 का मतलब 9 प्लस पॉइंट टू फाइव और पॉइंट टू फाइव का मतलब है एक बटे चार, लेकिन नौ चौक छत्तीस एक सैंतीस बटे चार। सैंतीस को देख के कुछ घंटी बजी, बारह पैंतीस सैंतीस, बारह तो है नहीं, ये तीन है, तीन का मतलब है बारह बटे चार। अरे वाह ठीक है, यानी कि बारह पैंतीस सैंतीस का ट्रिपलेट लग रहा है यहां पर, बस बटे चार कर दिया, बटे चार, बारह का बटे चार तीन लिख दिया, सैंतीस को बटे चार करके नाइन पॉइंट टू फाइव लिख दिया, यानी कि ये जो लेंथ आएगी पैंतीस बटे चार आएगी, थर्टी फाइव बाई फोर। ये जो लेंथ आएगी पैंतीस बटे चार होगी, ये नीचे भी पैंतीस बटे चार होगी, तो पी क्यू होगा पैंतीस बटे चार, पैंतीस बटे दो हो जाएगा, पैंतीस बटे दो मतलब साढ़े सत्रह आएगा, C option answer. Thirty five by four plus thirty five by thirty five by two हो जाएगा, थर्टी फाइव बाई टू मतलब सेवनटीन पॉइंट फाइव। बताओ तो ऐसा कभी भी कोई सवाल आएगा बच्चों तो कैसे करेंगे, ट्रिपलेट से, पाइथागोरस थ्योरम लगा के। आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया, ठीक है ना। देखो कितने अच्छे अच्छे सवाल करवाए मैंने आपको, पहला, दूसरा, ये वाला, तीसरा कितना बेहतरीन है, चौथा, पांचवा, ठीक है। आगे चलेंगे जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आएगा छठा, बनाइएगा जल्दी से, बनाओ।
मस्ट डू क्वेश्चन है circle के। आपके सामने आकृति दी है, एबी केंद्र ओ वाले अर्धवृत्त एडीसीबी का व्यास है। ये एक सेमी circle है, ओ इसका सेंटर है, एबी डायमीटर है। एंगल डीओसी 44 डिग्री है, डीओसी और एसीबीडी एक दूसरे को पी पर काट रहे हैं। आपसे डीपीसी पूछा है, डीपीसी। ठीक है भाई, अच्छा लग रहा है देखने में सवाल। ओ इस सेमी circle का सेंटर है, ये वाला एंगल 44 डिग्री का है, 44 डिग्री का, दिस इज 44 डिग्री। ये लाइन ऐसे खींच दिए तिरछी तिरछी एसीबीडी, ये पी पर काटना, ये वाला पॉइंट पी है। और आपसे ही पूछा है कि ये डीपीसी क्या होगा, डीपीसी बनाए। देखो जब भी सेमी circle की बात होगी तो ये थ्योरम लगनी लगनी है कि अर्धवृत्त में आप सेमी circle में कहीं भी कोई एंगल बनाओ हमेशा 90 डिग्री का होता है, अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा समकोण होता है। ये थ्योरम लगे ही लगेगी और कोण की बात चल रही है। तो अगर मैं यहां पे ए से डी को मिला देता हूं तो मैंने कोई गलती की क्या? नहीं, ये वाला एंगल 90 डिग्री होगा भाई, ये सेमी circle में बनना है 90 डिग्री का। अब आप मुझे एक बात बताओ, ये 44 डिग्री है, ये किस आर्क, एंगल डीओसी, एंगल डीओसी तो इस आर्क द्वारा है, इस आर्क डीओसी द्वारा सेंटर पे डीओसी 44 डिग्री है, तो सेम आर्क द्वारा सरकमफेरेंस पे बनना है डीएसी, सेम आर्क द्वारा परिधि पे बनना है डीएसी आधा होगा, ये 44 का आधा 22 डिग्री होना चाहिए कि नहीं? आप बोलोगे हाँ सर ये तो 22 डिग्री होना चाहिए, होना चाहिए। आप जानते कि अगर कोई circle है, ये सेंटर है, तो अगर सेंटर पे अगर एंगल थीटा है तो सरकमफेरेंस पे आप कहीं भी बनाओ, कहीं भी, वो आधा बनेगा थीटा बटे दो, तो यही तो है। इस आर्क द्वारा सेंटर पे 44 है तो सरकमफेरेंस पे 44 का आधा 22 डिग्री। क्या अब आपको इस सवाल अपने अंत की तरफ बढ़ता नहीं दिखाई दे रहा? अब ये जो एंगल है, ये जो एंगल है जो आपसे पूछा गया सवाल के अनुसार, ये इस ट्रायंगल डीएपी का बाह्य कोण है। डीएपी को देखो, डीएपी को, डीएपी का बाह्य कोण है, इस भुजा को आगे बढ़ा के बनाया गया है। तो बाह्य कोण की एक्सटीरियर एंगल की जो वैल्यू होती है अपोजिट इंटीरियर एंगल का सम होती है। ये टोटल 90 है, ये 22 है, 90 में 22 जोड़ूंगा तो कितना आएगा ये एंगल? 90 जमा 22 112 डिग्री का ये टोटल कोण होगा, 112 डिग्री ही इस सवाल का आंसर है पहला ऑप्शन। कितना प्यारा मन लुभावना ऑस्कर विनिंग क्वेश्चन है। आगे चलेंगे नेक्स्ट सवाल। सवाल नंबर है बच्चों आपके सामने यहां पर 7 बनाएं।
ये सवाल 2012 के मेंस के एग्जाम में आया है, लेकिन ये सवाल, ये सवाल जो है रिसेंट में दोबारा से CGL CHSL में तो नहीं, अलग आईसीआर के पेपर में, सिलेक्शन पोस्ट के पेपर में सवाल दोबारा से दिखा है, ठीक है ना। तो इसको करना तो बहुत बहुत जरूरी है, बनाएं। दो कंसेंट्रिक circle हैं, संकेंद्रीय वृत्त, वो वृत्त जिनके दोनों, जिनके सेंटर एक ही जगह होते हैं, उनकी त्रिज्या 13 और 8 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो दो circle है मेरे प्यारे भाई, दोनों की रेडियस है 13 और 8, ठीक है भाई। ए बी बड़े वृत्त का व्यास है, तो देखिए सुनिए, ए बी जो है ये बड़े circle का डायमीटर हो गया, ठीक है ना। दोनों circle का सेंटर एक ही जगह मान लेते हैं पॉइंट ओ। ए बी जो बड़े circle का डायमीटर है ए बी, ठीक है ना, बड़े circle का डायमीटर है। बी डी छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा है जो छोटे वृत्त को डी पर स्पर्श करती है और बड़े वृत्त को पॉइंट ई पर मिलती है। तो बी डी छोटे circle की टेंजेंट है, तो बी से बी तो ये है ना, तो टेंजेंट ऐसे खींची गई होगी, फिर ऐसे टेंजेंट होगी। आप बोलोगे सर होनी तो ऐसी चाहिए, जो छोटे circle को टच कर रही है पॉइंट डी पर और बड़े circle को कहां पे मिलती है, बड़े वृत्त को पॉइंट ई पर मिल रही है, ये वाला पॉइंट ई होगा। समझ में आया बच्चों बात, है ना। बीडी छोटे circle की स्पर्श रेखा है जो कि छोटे circle को डी पर टच कर रही है और ये जो है बड़े वृत्त को पॉइंट ई पर मिल रही है, ठीक है ना। पॉइंट ए को डी से मिलाया जाता है, ए को आपको ए को डी से मिलाना है, तो आपसे पूछा है एडी की लंबाई, आपसे यहां पर एडी की लंबाई पूछी गई है और ये हमारे सवाल है। बताओ जी कैसे करेंगे, मुश्किल है का बनाए एडी। देखिए तरीके तो बहुत सारे हैं। सबसे पहले आप बताओ सेंटर, अच्छा ये छोटे circle की रेडियस होगी जी, क्या एंगल आपको 90 डिग्री का नहीं दिखाई दे रहा टेंजेंट रेडियस के बीच में? आप बोलोगे सर एकदम 90 डिग्री का कोण है। छोटे circle की रेडियस 8 है और ये बड़े circle की जो रेडियस है यहां से यहां तक की 13 है, ये 13 है। आपको ए से डी तक निकालना है, है कोई रास्ता? अगर ये 8 है 13 है तो भाई ये कितना आ गया मेरे दोस्तों, पाइथागोरस से 90 के सामने 13 8, तो रूट तेरह स्क्वायर माइनस आठ स्क्वायर, तो कोई ट्रिपलेट भी नहीं बनना। तो 169 में से 64 घटाएंगे रूट 105, तो बीडी की जो लंबाई आएगी पाइथागोरस लगाकर रूट 105 सेंटीमीटर आ गई।
अब बताओ, क्योंकि सेमी circle है, अभी ए भी बड़े circle का डायमीटर है ना, आप इसको मिलाओ तो सेमी circle में बना ये एंगल भी 90 डिग्री का होगा कि नहीं होगा? अब ये भी 90, ये भी 90, दोनों लाइन पैरेलल होगी कि नहीं होगी? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल पैरेलल होगी, दोनों लाइन पैरेलल हो गई भाई, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री। अब अगर ये रेडियस 13 है तो यहां से यहां तक ये भी तो 13 ही है रेडियस, यानी कि अब आपको यहां पे कुछ समझ में आ रहा है, ये लगी भी सिमिलरिटी, मिड पॉइंट थ्योरम। यहां पे आपको दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं भाई, दोनों सिमिलर हैं। अब ये दोनों लाइन एक दूसरे के समांतर तो हो ही गई ना, बनेगी दोनों एक दूसरे के पैरेलल। आप बोलोगे सर बढ़िया वाली पैरेलल बनी है ये वाली दोनों लाइन। अब ये दोनों लाइन पैरेलल हैं, ये साइड ए बी का मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट से अपोजिट वर्टेक्स को मिला, मिड पॉइंट से एक पैरेलल लाइन खींची गई है, अपोजिट साइड को भी मिड पॉइंट पर जाके मिलेगी। रूट 105 है तो ये भी तो रूट 105 होगा। अब मैं निकाल के रहा हूं, अभी पता चलेगा आपको। मिड पॉइंट थ्योरम पढ़िए, साइड ए बी का मध्य बिंदु है, वो सेंटर है, सेंटर से एक पैरेलल लाइन खींची गई है जो अपोजिट साइड को भी जाके मिड पॉइंट पर मिलेगी। ये जो डी होगा साइड बीई का मिड पॉइंट होगा। यहाँ पे छोटे बड़े ट्रायंगल सिमिलर हैं, करस्पॉन्डिंग लेंथ का रेशियो है 1:2। अब ये रेडियस are है, ये पूरा डायमीटर टू आर है। अगर ये 8 है तो ये भी करस्पॉन्डिंग लेंथ डबल होगी ना, 16। छोटे बड़े ट्रायंगल सिमिलर है, लेंथ का रेशियो 1:2 है भाई, ये 13 है, पूरा डायमीटर 26 है, ये 8 है तो ये पूरा 16 होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर ये 16 आ गया, मैंने निकाला क्यों, इसकी मुझे जरूरत क्या है, मैं डायरेक्ट अटैक क्यों नहीं कर रहा एडी पे? डायरेक्ट एडी पे इसलिए अटैक नहीं कर रहे हो कि आपको निकालना है एडी। और मेरे दोस्तों ये जो एडी है ये इस राइट एंगल ट्रायंगल एईडी का हाइपोटेनस यानी कि कर्ण है, एईडी का 90 डिग्री के सामने की भुजा है। तो अगर मुझे 16 और ये रूट 105 पता चल गया तो एडी अब आसानी से निकल जाएगा पाइथागोरस से। तो अंडर रूट 16 का स्क्वायर 256 और रूट 105 का स्क्वायर 105, 256 प्लस 105 आ गया 361, और 361 का अंडर रूट 19 सेंटीमीटर। सवाल का आंसर है बी ऑप्शन 19। बताएं क्या जबरदस्त बेहतरीन लॉजिकल सवाल मेरे दोस्त। देखिए पूरे सवाल में अलग से कुछ नहीं करना, केवल डायग्राम का ही खेल है, डायग्राम को अच्छे से घुमाना सीख जाओ अब, ठीक है ना। इस एक सवाल में काफी सारे कंसेप्ट लगे, इसलिए मैंने आपको ये समझाया है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने प्यारे दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल नंबर है 8, बनाओ।
जी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हद से ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल, प्री में और मेंस में कई बार ये सवाल एग्जाम्स में आ चुका है। A B is a chord in a circle with centre O. समझ में तो आ रहा है ना दोस्त? देखिए थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए, बहुत ज्यादा नहीं कह रहा कि आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए, आप बिल्कुल पागलों की तरह आप ना बैठे रहें, रिस्पॉन्स करें। ए बी एक कॉर्ड है circle की जिसका सेंटर ओ है, ए बी को आगे बढ़ाया जाता है सी तक और बी सी जो है वो circle की रेडियस के बराबर है। देखो दोस्त, ये circle का सेंटर है ओ। अब ए बी जो है वो एक circle की कॉर्ड है, इस तरीके से कि ए बी जो है ये circle की कॉर्ड हो गई और ए बी को आगे बढ़ाया गया पॉइंट सी तक, ठीक है जी। चलिएगा, तो ए बी circle की कॉर्ड है और इसको आगे बढ़ा गया यहां पॉइंट सी तक, ठीक है ना। चलिए, कि बीसी वृत्त की रेडियस के बराबर है, सी को उसे मिलाया जाता है और डी पर वृत्त से मिलने के लिए इसे आगे बढ़ाया जाता है। देखिए हमने सी से ओ को मिलाया और इसको आगे बढ़ाया है, सी से ओ को मिलाया और इस circle को कहां पे जाके मिलता है, पॉइंट डी पर जाके मिलता है, डी पर, ठीक है ना। अब ये जो लाइन है बीसी circle की रेडियस के बराबर, रेडियस क्या है, अब ये जो ओ है ये भी circle की रेडियस है, ये जो ओ बी है ये भी circle की रेडियस है, है भाई, यानी कि इसका मतलब ये ओ ए ओ बी तो बराबर है ना circle की रेडियस, बीसी की जो लंबाई है वो भी circle की रेडियस के बराबर है। यही तो बोला सवाल में, केंद्र ओ वाला एक वृत्त है भाई, ए बी है इसकी जीवा, ए बी को सी तक आगे बढ़ाते हैं इस प्रकार कि ये जो बीसी है circle की रेडियस के बराबर है, ओ से ए तक की लंबाई रेडियस है, ये ओ बी रेडियस है तो बीसी भी रेडियस के बराबर है, स्मॉल are है, ये भी स्मॉल are, ये भी स्मॉल are. अब सी से ओ को मिलाया, फिर हमने आगे बढ़ाया तो circle को मिलाई जाके पॉइंट डी पर। अब बोला है ए सी डी बत्तीस डिग्री, ये वाला जो एंगल है ये बत्तीस डिग्री का है, बत्तीस डिग्री का ये वाला एंगल। तो आपसे पूछा ये एंगल कितने का होगा, ये वाला एंगल आपसे पूछा एओडी। तो भैया डायरेक्ट कंसेप्ट और थ्योरम है कि अगर ये बत्तीस है तो ये बत्तीस का तीन गुना होगा छियानवे डिग्री, थ्राइस होगा बत्तीस का तीन गुना छियानवे डिग्री, बी ऑप्शन आंसर है। ये सवाल पेपर में बार बार आएगा, लगातार आएगा, बस ये ध्यान रखिएगा कि यहां पे कॉर्ड को आगे बढ़ाया गया है और जो लेंथ है एक्सटेंडेड वो रेडियस के बराबर है, तो ये बाहर कोण थीटा है तो सेंटर पे ये वाला जो बनेगा थ्री थीटा बनेगा। बस इतना सा कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है। अब आप कहोगे सर कैसे, कब, क्यों, कहां, परंतु का जवाब दो। हम जानते हैं कि भाई अगर मैंने इस कोण को थीटा मान लिया कि माना ये कोण थीटा है, थीटा, तो अगर किसी त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर, दो कोण बराबर, ये त्रिभुज बी ओ सी देखो ये थीटा, तो ये भी क्या आ जाएगा थीटा।
ये दोनों साइड बराबर है, थीटा थीटा। अब एक बात जानिएगा कि भाई अगर किसी भी circle में, जैसे ये कोण अल्फा ये बीटा, तीसरी भुजा को आगे बढ़ा के बनाया गया एक्सटीरियर एंगल, तो बाह्य कोण ये क्या आएगा, ये अल्फा प्लस बीटा होगा कि नहीं एक्सटीरियर एंगल, आप बोलोगे सर। अब ये ट्राइंगल सीबीओ को देखो, थीटा है थीटा, तो एक्सटीरियर एंगल क्या आ जाएगा, टू थीटा होगा कि नहीं बाह्य कोण टू थीटा। अब ट्राइंगल एओबी को देखो, ये साइड ओ ए और ओ बी रेडियस से बराबर बराबर, दो साइड बराबर इस ट्राइंगल में, दो भुजाएं, अगर ये टू थीटा है तो ये भी टू थीटा होगा। अभी दो साइड बराबर है, दो एंगल बराबर है, टू थीटा, ये टू थीटा। ठीक बच्चा लोग, आप बोलोगे हाँ जी सर। अब ट्राइंगल ए सी ओ को देखो, ए सी ओ बड़का ट्राइंगल को देखो, बड़का ट्राइंगल को ए सी ओ, ए सी ओ देखो इस साइड को आगे बढ़ाया है। अब ये टू थीटा और ये थीटा इंटीरियर एंगल है, तो एक्सटीरियर एंगल कितना बनेगा, दोनों का सम थ्री थीटा। ये थीटा है तो ये थ्री थीटा, ये बत्तीस है तो छियानवे, खत्म। किसी को कोई समस्या आप बोलोगे ना सर कोई समस्या नहीं, तो बहुत ही मजेदार सवाल था, मजा आया अच्छे करके। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। सवाल नंबर है प्यारे भाई आपके सामने यहां पर नौ, आठ क्वेश्चन हम कर चुके हैं, टारगेट लगभग अचीव होने वाला है, थोड़ी देर और पेशेंस बना के बैठे रहें। दो जीवा ए बी और सी डी आगे बढ़ाने पर circle के बाहर एक पॉइंट पी पर मिलती हैं, दो जीवा आगे बढ़ाने पर circle के बाहर मिलती हैं पॉइंट पी पर। एडी जो है वो वृत्त का व्यास है, एडी, अच्छा जी एडी वृत्त का व्यास है। डीएपी अड़तीस डिग्री है, एपीसी तीस डिग्री है, सीबीडी का पता लगाएं। ठीक है भाई, दो जीवा हैं एबीसीडी, देखो एबी को आगे बढ़ाना मतलब ए से बी की ओर बढ़ाना है, सीडी को आगे बढ़ाना मतलब सी से डी की ओर आगे बढ़ाना है, सी से डी की ओर। और एडी व्यास है तो पहले हम एबीसीडी को आगे बढ़ाएंगे, एडी व्यास, तो ए पहले व्यास खींच लेते हैं ना, आसानी रहेगी। पहले हम डायमीटर बना लेते हैं मेरे दोस्तों, डायमीटर ये बन गया डायमीटर एडी, बात समझे, ये व्यास बन गया, यानी कि सेंटर ओ कहीं ना कहीं इसी लाइन पर है। अब ए बी सी डी को आगे बढ़ाने पर ए बी को हमने आगे बढ़ाया, ये रहा, और सी डी को हमने आगे बढ़ाया जी भैया ये रहा, ये तो बढ़ने को तैयार नहीं है सी डी, ये बढ़ाएंगे आगे। ठीक, आप बोलोगे सर बहुत बढ़िया आगे बढ़ाया सर, ये ना एडी व्यास है, सेंटर एडी पर है। अब मेरे दोस्तों ये बढ़ा दिया मैंने ए बी को, ये भी लिखना होता है भैया, ए से बी को आगे बढ़ाना है, ए से बी की तरफ। ठीक है भाई साहब, आप ऐसा नहीं कर सकते बी को इधर ले लिया, ए को गड़बड़ हो जाएगी, सी डी को आगे बढ़ाना है। सी आपने ले लिया मेरे दोस्तों, सी से डी की ओर आगे बढ़ाना है, और आगे बढ़ाने पर एक दूसरे को कहां मिले, यहां जाकर मिले बाहर पॉइंट पी पर। ये बन गया जी चित्र।
डीएपी, डीएपी यानी कि ये वाला जो एंगल है आपका 38 डिग्री का है डीएपी जी। एपीसी ये वाला जो एंगल है बच्चों एपीसी, ये वाला एंगल 30 डिग्री का है जी। आपसे पूछा है सीबीडी, सीबीडी मतलब सी से बी को मिलाओ मस्त और बी से डी को मिलाओ, और आपसे ये पूछा गया है भाई साहब कि ये वाला एंगल बताओ। हमसे तो आपसे ये एंगल पूछा गया है, ठीक है भाई, करेंगे। कौन करेगा दोस्त, कौन? एक सेकंड में मेरे को जवाब चाहिए आप लोगों से। सीबीडी, रास्ते कई सारे हैं सवाल को करने के, जो बच्चा करेगा उसको ऑस्कर दिया जाएगा। आप जानते कि एडी circle का डायमीटर है, तो प्रॉपर्टी लगेगी लगेगी सेमी circle में बना एंगल 90 डिग्री, तो इस व्यास एडी द्वारा ये अर्धवृत्त में बन, बन रहा कोण एबीडी, ये पूरा 90 होगा। अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये पूरा कोण 90 आप बोलोगे हाँ सर। अब ये 38 डिग्री है, 30 डिग्री है, तो ये एक्सटीरियर एंगल है। ट्रायंगल एडीपी को देखो, त्रिभुज एडीपी को आगे बढ़ाया गया साइड को, आप बोलोगे हाँ सर ये एक्सटीरियर एंगल है। आप अगर मुझसे कहें ये 38 है, 30 डिग्री है, तो ये एंगल कितना होगा, 68 डिग्री का। ठीक है भाई, अब बताओ जी कैसे होगा। मुझे यहां पे नहीं, यहां कैलकुलेशन करनी है, बात समाप्त हो गया। circle के इस आर्क को देखो, इस आर्क एसी को, सेम आर्क में बने एंगल बराबर होते हैं, इस चाप को देखो, इस आर्क एसी द्वारा एंगल एडीसी, केवल ये बीच का वर्टेक्स चेंज होता है, एडीसी 68 है, तो एबीसी ये भी तो टोटल यहां से यहां तक 68 डिग्री का होगा, सेम आर्क में बने एंगल। भाई अगर ये circle है, सपोज ये वृत्त है, और इस वृत्त में अगर आप ये वाला एंगल थीटा बना रहे हैं मेरे प्यारे भी थीटा, तो इसी आर्क द्वारा सेम ये भी तो थीटा बनेगा। आप बोलोगे हाँ सर ये थीटा, दोनों थीटा बनेंगे। अब ये 68 डिग्री है तो ये भी 68 का होगा, टोटल 90 है ये, तो बचा कितना, 90 में से 68 घटाएंगे, 22 डिग्री का बचा कि नहीं, 22 डिग्री का। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, समझ में आया। चलो अगला करके बताओ फटाफट।
ठीक है भाई, अब बोलो। तो काफी सारे कंसेप्ट है प्री में, मेंस में, मतलब ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं जिसमें ये सवाल ना आया हो। जिस किसी भी पेपर में ज्योमेट्री आ, पूछी आती है ना, कोई ऐसा देश में एग्जाम नहीं जिसमें सवाल ना आया हो, देश क्या विदेश में भी। तो ये तो करना ही करना है, ठीक है भाई। और आपने 9 सवालों से कुछ सीखा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि अब मैं आपको कराऊंगा circle का आखिरी बेहतरीन सवाल मेरे हिसाब से बनाएंगे जी। सवाल नंबर है आपके सामने 10, जो कि बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। करो। ओ केंद्र और साढ़े छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त में जीवा ए बी केंद्र से ढाई सेंटीमीटर की दूरी पर है। यदि ए और बी की स्पर्श रेखाएं पी पर काटती हैं तो सेंटर से पी की दूरी ज्ञात करें। जी बच्चों, आपके सामने circle है, circle का सेंटर है मेरे दोस्तों ओ, ठीक है भाई। रेडियस है साढ़े छह सेंटीमीटर, एक जीवा ए बी है जो सेंटर से ढाई सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो ये जीवा ए बी होगी। दूरी का मतलब होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये मेरे दोस्तों यहां पर साफ साफ दिख रहा है ना आपको, ये कॉर्ड ए बी हो गई। इसकी जो सेंटर से जो दूरी है ना, ये ढाई सेंटीमीटर है। ए और बी पर स्पर्श रेखाएं पी पर काटती हैं, तो भैया पॉइंट ए, ये मैं अपने हाथों की शक्तियों का इस्तेमाल करूंगा। हमने पॉइंट ए पर स्पर्श रेखा खींची और हमने पॉइंट बी पर स्पर्श रेखा खींची, दोनों एक दूसरे को कहां काट रही हैं? पॉइंट पी पर काट रही हैं, पॉइंट पी पर। समझ में आप बोलोगे हाँ जी सर। आपसे बोला है केंद्र से पी की दूरी, मैंने circle के सेंटर को जो है वो ओ माना है, तो ओ से पी की दूरी ये आपसे पूछा गया, ये ना पूछा गया आपसे ओपी, आपसे ओपी पूछा गया है, ठीक है भाई। एक बात ध्यान रखिएगा कि ये जो जीवा ए बी है इसकी सेंटर से जो दूरी है, सेंटर से जो दूरी है, सपोज ये पॉइंट सी है, ये ढाई सेंटीमीटर है, 2.5। ये जो कॉर्ड ए बी है सेंटर से ढाई सेंटीमीटर की दूरी पर है। circle की जो रेडियस है साढ़े छह है, ये ओ से ए तक ये circle की रेडियस है जो कि है साढ़े छह सेंटीमीटर लंबाई की। आप बोलोगे हाँ जी सर। ओ से पी तक की दूरी बतानी है, बताओ। तरीके बहुत सारे हैं करने के, लेकिन आप ये बात जानते हैं कि जैसा पिक्चर लाइन ओपी के ऊपर है डिट्टो वैसा ही नीचे है, कोई भेदभाव नहीं है। तो ये जो सी है, जो लेंथ एसी की होगी वही लेंथ बीसी की होगी।
नो, जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे है, कोई भेदभाव नहीं। सिमेट्रिसिटी से आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। बे सीधी रेखा है, जितना एंगल ऊपर है उतना ही नीचे, तो ये सीधी रेखा 180 होता है तो ऊपर नीचे बराबर होगा, आधा आधा, ऊपर भी 90 है नीचे भी 90। बा-, बोलो बात सही, आप बोलोगे सर यानी कि एंगल 90 डिग्री होगा। इसका कोई प्रूफ नहीं है, ना ही जरूरत है करने की। आप समझो कि जैसा लाइन ओपी के ऊपर फिगर है बिल्कुल वैसा ही नीचे है, है ना, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो अगर रेडियस साढ़े छह है, ये ढाई सेंटीमीटर की दूरी है जीवा एबी की सेंटर से, दूरी का मतलब 90 डिग्री होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है भाई। तो ये साढ़े छह ढाई तो छह नहीं आएगा, पांच बारह तेरह का आधा, ए से सी तक की दूरी छह नहीं आ गई। अभी तेरह का आधा साढ़े छह, पांच का आधा ढाई और बारह का आधा छह, तो छह आ गया। अब बताओ कैसे करेंगे मेरे प्यारे भाई। आपको यहाँ पे दो दो राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, तीन तीन राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं। मैं कई बार आपको बता चुका हूं कि जब भी हम circle के अंदर, जब भी हम राइट एंगल में 90 डिग्री वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डालते हैं मेरे दोस्तों, ये छोटा राइट एंगल, ये वाला और पूरा बड़ा वाला राइट एंगल तीनों सिमिलर बनते हैं और हम सिमिलरिटी से इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। सिमिलरिटी लगा के कि भाई ये छोटा वाला ट्रायंगल ओ ए सी, अभी ओ सी ए और बड़ा वाला right angle O A P similar है, सिमिलरिटी से हो जाएगा। दूसरा तरीका मेरे प्यारे भाई कि आपको यहां पे ओ से पी तक की दूरी को बताना है, तो ओ से पी तक की दूरी और भी डायरेक्ट निकाली जा सकती है। ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, शायद आपने कंसेप्ट पढ़ा हो, नहीं पढ़ा है तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें ये एंगल 90 डिग्री है ए बी सी और 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया है मेरे दोस्तों ए डी, तो भाई ये जो लेग है लेग ए बी, इसकी जो लंबाई होगी ए बी का स्क्वायर, वो क्या होगी मेरे दोस्तों? पहले छोटी छलांग आपको मारनी है हाइपोटेनस पे एडी, फिर पूरी बड़ी छलांग मारनी है एसी, एडी गुणा एसी। बिल्कुल ऐसे ही मेरे प्यारे भाई समझने वाली बात यह है कि अगर मुझे ये वाली टांग निकालनी है बीसी, तो मैं पहले छोटी छलांग मारूंगा सीडी, फिर बड़ी छलांग मारूंगा सीए, तो बीसी का स्क्वायर बराबर सीडी गुणा सीए। ये कंसेप्ट है। क्या ये कंसेप्ट यहां इस्तेमाल नहीं कर सकते? बड़ा वाला जो है राइट एंगल ही तो है, कैसे भाई? टेंजेंट और रेडियस के बीच में 90 डिग्री का कोण बनता है, ये तो दिखाई दे रहा है आपको, ऑब्वियस है 90 डिग्री।
नब्बे डिग्री वर्टेक्स में ये राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया, ये भी नब्बे है, ये भी नब्बे आप बोलोगे हाँ सर। तो ये लेग ही तो बनी, लेग ही तो बनी मेरे दोस्तों, लेग साढ़े छह। तो आप मुझे बताओ साढ़े छह का जो स्क्वायर होगा मेरे दोस्तों वो क्या होगा? तो आप कहोगे सर बहुत बढ़िया, पहले छोटी छलांग मारो सर ओ से सी तक, फिर पूरी छलांग मारो ओ से पी। ओ से सी तक ढाई है, फिर आपका ओ पी है, और ये ओ पी ही आपको निकालना है। आ गया डायरेक्ट सेंटर से पी की दूरी ओ पी क्या आएगा भाई, 6.5 गुणा 6.5 बटे ढाई, यानी कि ये पांच से तेरह और ये पांच, और ये पांच से 1.3, यानी कि 16.9। और ये सवाल का आंसर होगा मेरे दोस्तों ऑप्शन नंबर यहां से करेक्ट है। क्या बेहतरीन सवाल है और एक सेकंड में आपका आंसर जो है आ जाएगा। ठीक है दोस्त, और भी यहां से बहुत सारी चीजें पूछी जा सकती हैं, बट ये आपने निकाल लिया। सिमिलरिटी का इस्तेमाल करके तो आप लगा ही सकते हो, लेकिन अगर आपको रिजल्ट याद है तो आप और जल्दी कर लेंगे। ठीक है, तो ये थे circle के Top 10 मस्ट do question जो हर बच्चे को करने चाहिए। अब एक सवाल है, सवाल नंबर 11, वो हर बच्चा सॉल्व करे, मैं नहीं करवाने वाला, और वो इस सवाल का आंसर मुझे कमेंट में करके बताए। कठिन कठिन मैंने आपको करवा दिए, बढ़िया बढ़िया, और मैं आपसे जो पूछ रहा हूं वो सबसे इजी पूछ रहा हूं, सारे सवालों में सबसे इजी आप लोगों से पूछ रहा हूं, मुझे आप पे विश्वास नहीं कि आप करके बताओगे कि नहीं। ठीक है भाई, हर बच्चा वैसे कोशिश करो, मुझे कमेंट में इसका आंसर जरूर बताए, आपकी अति कृपा होगी मेरे दोस्तों। ठीक है भाई, आपको वीडियो लेक्चर कैसा लगा वो कमेंट करके भाई हमें जरूर बताएं, और हर चैप्टर का अगर आप Top 10 सवाल सॉल्व करना चाहते हैं स्मार्ट सॉल्यूशन के साथ, वो भी जरूर बताएं कि अगले सर इस चैप्टर के आप करवाओ। ठीक है भाई, देखिए बच्चों, सीपीओ के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, सीपीओ की, दिल्ली पुलिस, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, तो सीपीओ की प्रैक्टिस के लिए आप ये ऑनलाइन प्रैक्टिस किंग की बुक ऑर्डर कर लो। ठीक है ना, आपके पास जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो पर्टिकुलरली उस पेपर की, तो प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस क्वेश्चंस की बुक होनी चाहिए। बाकी अदर को आप स्किप भी कर सकते हो। जो बच्चे CGL CHSL का मेंस देंगे, अब अगर आपने बुक नहीं सॉल्व की है तो आपने बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि आपको पिछले 5 साल के जो ये जो 1000 क्वेश्चन है तो करने ही करने हैं मेंस के। ठीक है, जिन बच्चों को अजीब सी समस्या है बार बार कंसेप्ट को भूलने की, तो Maths Concept King की इस बुक को आप ऑनलाइन ऑर्डर कर लो। इसमें सारे फॉर्मूले और थ्योरम स्मार्ट ट्रिक के साथ लिखे हुए हैं। इसकी फ्री पीडीएफ भी हमने Telegram Channel पर अपलोड करवाई है, तो सब बच्चे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लो। ठीक है भाई, चलिए। बाय।